तो फ्रेंड्स आज लेके आए हूँ यार एक ultimate ultimate gaming editing all uses के लिए एक ultimate PC in price tag of under 80K। 80K के अंदर एक सुपर अल्टीमेट पीसी इसको बोल सकते हो। यार हर एक पीसी का एक अलग-अलग यूज़ रहता है, अलग-अलग व्यूज़ रहता है। ये पीसी का लुक्स देखो, एकदम से आपको ऑरेंज वाला लुक आएगा, क्योंकि कस्टमर का थीम जो है ना totally black and orange theme के अंदर है और उनके ऑफिस के लिए ये पीसी बिल्ड किया है। चलो इस पीसी के अंदर आपको बेस्ट टू बेस्ट ये रहेगा कि भाई ये न्यू लेटेस्ट जनरेशन प्रोसेसर के साथ में एक high end configuration in budget tag of 80K के अंदर बनाया। अगर आपका बजट एक पाँच हज़ार रुपया और है तो आप 3060 ग्राफिक कार्ड इसके अंदर जो हमने यूज़ किया उसको स्वैप अप करके 4060 भी यूज़ कर सकते हो। कस्टमर का स्पेशल डिमांड था कि उसको ट्वेल्व जी बी वी रैम के साथ में चाहिए था, इसीलिए हमने ये बीस्ट 3060 यूज़ किया है एम एस आई वेंटस। और इसी के साथ में आपका वैलोरेंट, पबजी, csgo जैसे गेम्स के लिए भी ये पीसी रिकमेंडेड रहेगा। इस पीसी का कस्टमर का मेन यूजिंग है एडिटिंग, और ये पीसी को भाई आप ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी मंगवाना है तो मंगवा सकते हो। बेसिकली इसके अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज़ किया इंटेल की तरफ से आने वाला 13400F वाला प्रोसेसर है। भाई ये एक ऐसा प्रोसेसर है जो मार्केट के अंदर काफ़ी चर्चित है। रीज़न 10 कोर के साथ में नॉन ओवरक्लॉकेबल प्रोसेसर है, इसके अंदर भी परफॉर्मेंस एंड एफिशिएंसी कोर्स है भाई। इसके अलावा मैं आपको क्या बोलूं यार, 13400 रियली बोलूं ये प्राइस टू वर्थ परफॉर्मेंस है। आजकल amd के प्राइसेस थोड़े से बढ़ गए हैं, इसलिए 13400 जो प्राइस पे ऑफर कर रहा है भाई 100% बेस्ट प्राइस आपको मैं 100% भाई मैं क्या हर कस्टमर बोलेगा कि यार 13400 प्राइस टू परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। और ये जो प्रोसेसर है D D R four, D D R five segment दोनों सपोर्ट करता है। हालांकि देखिए डी डी आर फोर के बारे में बताना कोई अच्छी बात भी नहीं है, क्योंकि डी डी आर फाइव ही आजकल रेट कम में आ रही है, लेकिन किसी कस्टमर के पास उनके प्रीवियस पीसी के अंदर D D R four RAM पड़ा है 16 और थर्टी टू जी बी, उनको डी डी आर फोर यूज़ करना है तो भाई भी इसके अंदर हो जाता है, जो amd के अंदर 7000 सीरीज के अंदर देखने को नहीं मिलता है। मदरबोर्ड उनके अंदर जो यूज़ किया हमने B seven sixty M bomber, यार रियली बम्बर्ट मदरबोर्ड है, इसको सुपर मदरबोर्ड बोल सकते हैं। रीजन क्या है कि ये एक बेसिक मदरबोर्ड है भाई, हर एक कस्टमर 760 जैसे हाई एंड मदरबोर्ड जैसे कि टोमाहॉक रहने दो या फिर इनका मोर्टार रहने दो, ये सब मदरबोर्ड खरीद नहीं सकता, क्योंकि वो पावर परफॉर्मेंस तो देंगे, लेकिन क्या है कि उतना परफॉर्मेंस कस्टमर को नीड नहीं रहता है, उतना उनको प्राइस एक्सपेंसिव नहीं चाहिए। उनके लिए ये बी सेवन सिक्सटी एम सीरीज का वाईफाई वाला मदरबोर्ड बेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर न्यू लेटेस्ट वाईफाई सिक्स ई भी आ जाता है, उसके अलावा ब्लूटूथ 5.3 भी है। और भाई क्या बोलूं, Sixteen into two, thirty two into two दोनों रैम इसके अंदर सपोर्ट करता है। Intel core i five twelfth और थर्टीन जनरेशन दोनों फैमिली के आई फाइव आई थ्री सब Processor Support करता है। आई सेवन भी सपोर्ट करेगा, लेकिन आई सेवन जो ओवर क्लॉक वाला वाला मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, एंट्री लेवल Processor भी इसके अंदर रिकमेंड बिल्ड कर सकते हो। लेकिन अगर आपको चाहिए तो I nine भी इसके अंदर अपग्रेड होता है, लेकिन आई फाइव आई सेवन तक जाना स्टेबल रहता है इस मदरबोर्ड के साथ में। और रैम भी हमने कस्टमर ने बोला है मुझे कोई हीट सिंक नहीं चाहिए, कोई आर जी बी नहीं चाहिए, मेन परफॉर्मेंस चाहिए, इसीलिए सिक्सटीन सिक्सटीन जी बी की दो एक्सपीजी की तरफ से आने वाली हंटर रैम यूज़ की है। इसके अंदर भी एक नॉर्मल हीट सिंक आती है, लेकिन जो इनकी कैस्टल सीरीज़ की जो आती है या फिर इनकी डी फिफ्टी वगैरह जो आती थी उसके जितनी हीट सिंक क्वालिटी अच्छी नहीं रहती। फिर भी जो प्राइस टू ये परफॉर्मेंस जो ऑफर कर रही है काफ़ी अच्छी रैम इसको बोल सकते हैं। भाई सही बताऊं तो जब कस्टमर को बजट इकोनॉमिकल पीसी बनाना रहता है ना तो कुछ चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। अगर ये पीसी को आप चाहिए तो एक लाख के अंदर भी बना सकते हो, लेकिन कस्टमर का मेन मोटो था कि यार मुझे मिनिमल बजट के अंदर हाई एंड परफॉर्मेंस निकल के आए। बैंड बजाऊंगा भाई, करें क्या है यार, bangalore के अंदर बहुत पावर कट हो रहा है, अभी पावर कट हुआ है इसीलिए ऊपर से लेकर नीचे आ गया हूँ, मतलब पीसी को ऊपर से नीचे लेके आया हूँ। लेकिन यार पीसी तो अल्टीमेट बना है यार, 80K के अंदर एक अल्टीमेट पीसी जिसके अंदर हमने मदरबोर्ड तो आपको बता ही दिया था, वाईफाई वगैरह है। ग्राफिक कार्ड बताने वाला हूं मैं, RTX 3060 twelve G B V RAM के साथ में MSI का अल्टीमेट ग्राफिक कार्ड है। और उसके अलावा ये जो ग्राफिक कार्ड है ना भाई, ओवरक्लॉक्ड एडिशन आता है, ये वेंटस टू एक्स मॉडल रहता है। देखो MSI का जो वेंटस सीरीज आती है उसके अंदर टू एक्स थ्री एक्स करके दो मॉडल आता है। टू एक्स मतलब दो फैन के साथ में रहता है, थ्री एक्स मतलब तीन फैन के साथ में रहता है। फैन ज्यादा रहने से क्या अच्छा रहता है, फैन ज्यादा जितना रहेगा उतना ग्राफिक कार्ड आपको कूल ज्यादा रहेगा। तो ये टू एक्स में है, ओवरक्लॉक्ड एडिशन है। भाई मदरबोर्ड तो आपको मैंने बता ही दिया था, अभी Processor thirteen four hundred F के बारे में मैं बता दिया था। रैम आपको सिक्सटीन सिक्सटीन जीबी की दो D D R five five two double zero megahertz की नॉन आर जी बी वाली रैम थी। अभी आते हैं फाइनल जो प्रोडक्ट है उसके अंदर हम कूलर, देखो प्रोसेसर के साथ में जो स्टॉक कूलर आता है ना वो हटाकर हमने एक्स्ट्रा कूलर मास्टर का HYPER 620S वाला AIRcooler लगाया। भाई ये ड्यूल फैन के साथ में आता है, इसके अंदर ड्यूल चैम्बर भी रहता है और ड्यूल फैन भी रहता है, मतलब दो हीट सिंक रहते हैं उसके साथ में दो फैन रहता है। काफ़ी अच्छा AIRcooler है जो प्राइस पॉइंट फोर के के अंदर भाई क्या बोलूं यार, बेस्ट AIRcooler बोल सकते हैं। और आरजीबी के साथ में रहेगा। और Power Supply हमने यूज़ किया है 750 वाट्स का सर्कल का, 80 plus bronze rated, max to max आपको इस पीसी के लिए 650 चाहिए होता है, लेकिन सर्कल का जो 750 650 में प्राइस मार्जिन डिफरेंट नहीं है, इसलिए हमने ये 750 वाट्स का Power Supply दिया। अभी फाइनल प्रोडक्ट आते हैं केस। केस दिया है यार 711 ANT ESPORTS का जो केस है बेस्ट केस बोल सकते हैं। फ्रंट के अंदर तीन फैन आता है, साइड आपका टेम्पर्ड ग्लास रहेगा, वो भी आपको मैग्नेटिक लॉक के साथ में आप रिमूव कर सकते हो या निकाल सकते हो। बैक एक एग्जॉस्ट फैन रहता है, टोटल फ्रंट तीन, बैक एक एग्जॉस्ट फैन। उसके अलावा टाइप सी पोर्ट भी इस केस के अंदर रहता है। टॉप के अंदर आपको 360 sixty mm liquid cooler support करता है। फाइनली यही बोलूंगा, इस पीसी के अंदर जो हमने कंपोनेंट्स MSI के ग्राफिक कार्ड रहने दो या मदरबोर्ड रहने दो या जो भी रहने दो, पूरे item best price to performance निकाले जो 80K के बजट के अंदर बन जाता है। तो भाई देर किस बात की, आपको भी ऐसा पीसी बनाना है, डिस्क्रिप्शन पे नंबर रहेगा, लोकेशन रहेगा और मेरा वेबसाइट का लिंक भी रहेगा। आप जल्द से जल्द मुझे कॉन्टैक्ट करिए। और वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you, thank you so much. Channel को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर देना।